इस लेसन में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट और मशहूर ट्राइंगल को डिस्कस करेंगे। इसका नाम है right angled triangle. Right angle basically 90 degree का होता है। इस ट्राइंगल की खास बात यह होती है कि इसके अंदर एक एंगल जो है वो 90 डिग्री का होता है। इसके अंदर हम अप्लाई करेंगे पाइथागोरस थ्योरम। जिस ट्राइंगल के अंदर पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई हो जाए वो राइट एंगल ट्राइंगल होती है, और जिसके अंदर सेटिस्फाई ना हो तो वो राइट एंगल ट्राइंगल नहीं होती। कोई सी भी कोई ट्राइंगल है तो दो बातें होंगी, या तो वो राइट एंगल ट्राइंगल होगी या नहीं होगी। अगर होगी पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाई होगा यानी होल्ड करेगा, अगर नहीं होगी पाइथागोरस थ्योरम होल्ड नहीं करेगा। आइए प्रैक्टिकली इसको डिस्कस करते हैं। ये हमारे पास 90 डिग्री का एंगल होता है और ये हमारे पास दो एंगल्स हैं जिनका सम भी 90 होता है। ये जो 90 डिग्री के सामने वाला जो साइड है इसे कहते हैं हाइपोटेन्यूज, और ये जो साइड है ये कहलाती है बेस, और ये जो साइड है इसे कहते हैं परपेंडिकुलर। पाइथागोरस थ्योरम ये होता है perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square. इसको चेक करने के लिए अगेन हमको Distance Formula अप्लाई करना पड़ेगा। हमारे पास पॉइंट्स दिए हुए हैं जीरो कामा जीरो, उसके बाद एक पी पॉइंट है माइनस थ्री कामा जीरो, और एक क्यू पॉइंट है जीरो कामा टू। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहां पे ड्रा करूं, अब मुझे डिस्टेंस निकालने पड़ेंगे। पहला निकालूंगा ओ पी, ओ पी की लेंथ निकालनी पड़ेगी, फिर मेरे पास पी क्यू की लेंथ आएगी, और फिर मुझे ओ क्यू भी निकालना पड़ेगा। अगर तो हम इन पॉइंट्स को कोऑर्डिनेट प्लेन के अंदर ड्रा कर लें तो हमें क्लियरली पता लग जाएगा कौन सी चीज जो है वो हाइपोटेन्यूज है। लेकिन हम इसको डिस्टेंस फार्मूले की मदद से चेक करते हैं। तो पहला डिस्टेंस निकालें OP, square root of OP का मतलब ये है difference of x coordinate square plus difference of y coordinate square. तो minus three minus zero square plus zero minus zero square, ये आ जाएगा minus three minus zero minus three का स्क्वायर नाइन प्लस जीरो, तो ये आ जाएगा मेरे पास थ्री आ जाएगा। फिर हम निकालेंगे ओ क्यू। ओ क्यू क्या है? Zero minus zero square plus two minus zero square, तो यह आ जाएगा जीरो का स्क्वायर जीरो और टू का स्क्वायर फोर, तो इसका आंसर हमारे पास टू आ जाएगा। फिर हम निकालेंगे पी क्यू, इसका देखें पी क्यू का क्या होगा, zero plus three square plus two minus zero square, तो यह आ जाएगा थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस फोर, और ये आ जाएगा nine plus four root thirteen. तो हम ये देख रहे हैं कि थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर और रूट थर्टीन का स्क्वायर थर्टीन। इसका मतलब ये हुआ कि पी क्यू जो है वो हाइपोटेन्यूज है, ओ पी का स्क्वायर प्लस ओ क्यू का स्क्वायर इसको इक्वल होना चाहिए पी क्यू स्क्वायर के। जब वैल्यू पुट कर दें आप तो क्या होगा, ओ पी थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर इसको मस्ट इक्वल होना चाहिए रूट थर्टीन के स्क्वायर के। तो थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, नाइन प्लस फोर, इधर भी थर्टीन और इधर भी थर्टीन। तो ये प्रूव हो गया कि जो गिवन तीन पॉइंट से ये एक Right Angled Triangle बना रहे हैं। Thank you.